Duvidha, Vijaydan Detha. एक धनी सेठ था। उसके इकलौते बेटे की बारात धूमधाम से शादी संपन्न कर वापस लौटते हुए जंगल में विश्राम करने के लिए रुकी। घनी खेजड़ी की ठंडी छाया, सामने हिलोरें भरता तालाब, कमल के फूलों से आच्छादित निर्मल पानी। सूरज सर पर चढ़ने लगा था। जेठ की तेज चलती गर्म लू से जंगल चित्कार कर रहा था। खाना वाना खाकर चलें तो बेहतर। दूल्हे के पिता ने अधिक मनुहार की तो सभी बराती खुशी खुशी वहाँ ठहर गए। दुल्हन के साथ पाँच दासियाँ थीं। वो सभी उस खेजड़ी की छाया में दरी बिछाकर बैठ गईं। पास ही एक विशाल बबूल था, पीले फूलों से अटा हुआ, चांदी के समान सफेद हिलारियाँ। शेष बराती उसकी छाया में बैठ गए। कुछ देर विश्राम करने के बाद खाने का इंतजाम होने लगा। दुल्हन मुँह फिराए घूंघट हटाकर बैठ गई। ऊपर देखा, पतली पतली अनगिनत हरी सांगरियाँ ही सांगरियाँ। देखते ही आँखों में शीतलता दौड़ आई। संयोग की बात, उस खेजड़ी में एक भूत का निवास था। इत्र फुलैल की खुशबू से महकते दुल्हन के उघड़े चेहरे की ओर देखा तो भूत की आँखें चौंधिया गईं। क्या औरत का ऐसा रूप और यौवन भी हो सकता है? गुलाब के फूलों की सी कोमलता, खुशबू और उनका रस मानो सांचे में ढला हो। देखकर भी ऐसे रूप पर विश्वास नहीं होता। बादलों का ठिकाना छोड़कर कहीं बिजली तो नहीं उतर आई। इन मदभरी आँखों की तो कोई उपमा भी नहीं, मानो तमाम कुदरत का रूप इस चेहरे में समा गया हो। हजारों औरतों का रूप देखा, पर इस चेहरे की तो रंगत ही निराली है। खेजड़ी की छाया तक चमकने लग गई। भूत की योनि सार्थक हुई। दुल्हन की देह में प्रवेश करने का विचार आने पर उसे वापस होश आया। इससे तो ये तकलीफ पाएगी। ऐसे रूप को तकलीफ कैसे दी जा सकती है? वो असमंजस में पड़ गया। ये तो अभी देखते ही देखते चली जाएगी, फिर न उसमें प्रवेश कर सताने को मन करता है और न ही उसे छोड़े बनता है। ऐसा तो कभी नहीं हुआ। तो क्या दूल्हे को लग जाऊँ? पर दूल्हे को लगने पर भी दुल्हन का मन तो तड़पेगा ही ना। इस रूप को तड़पने पर न बादल बरसेंगे, न बिजलियाँ चमकेंगी, न सूरज उगेगा, न चाँद। कुदरत का सारा नजारा बिगड़ जाएगा। उसके मन में इस तरह की दया पहले तो कभी नहीं आई। इस रूप को दुख देने की बजाय तो खुद दुख उठाना कहीं अच्छा है। ऐसा दुख भी कहाँ नसीब होता है। और इस दुख के परस से तो भूत का जीवन सफल हो जाएगा।
आखिर विश्राम के बाद तो रवाना होना ही था। दुल्हन जब उठकर चलने लगी कि आँखों के आगे अंधेरा छा गया। रात में भी स्पष्ट देखने वाली आँखों के सामने ये धुंध कैसी? सर चढ़े सूरज की रोशनी पर अचानक ये कालिमा कैसे पुत गई? छम छम करती हुई दुल्हन दूल्हे के रथ पर चढ़ गई। ये दूल्हा कितना सौभाग्यशाली है, कितना सुखी। भूत के रोम रोम में मानो कांटे चुभने लगे। हृदय में जैसे आग भभक उठी। विरह की इस जलन के कारण न तो मरना मुमकिन है, न जीना। जीते जी ये जलन कैसे सही जा सकती है? और मरने पर ये जलन भी कहाँ? भूत के मन में ऐसी उलझन तो कभी नहीं हुई थी। रथ के अदृश्य होते ही वो तो मूर्छित हो गया। और उधर रथ में बैठे हुए दूल्हे की भी उलझन कम नहीं थी। दो घड़ी हो गई मगजमारी करते हुए। अभी तक विवाह के खर्चे का हिसाब नहीं मिल रहा था। बापू बहुत नाराज़ होंगे। खर्च भी कुछ अधिक हो गया था। ऐसी भूल चूक होने पर वो आसानी से खुश नहीं होते। हिसाब और व्यापार का सुख ही सबसे बड़ा सुख है। बाकी सारे तो झमेले हैं। स्वयं भगवान भी पक्का हिसाबी है। हर एक सांस का पूरा हिसाब रखता है। वर्षा की बूंद बूंद, हवा की रग रग और धरती के कण कण का उसके पास एकदम सही लेखा है। कुदरत के हिसाब में भी भूल जब नहीं होती, तब बनिए की बही में भूल कैसे रट सकती है? ललाट में बल डाले दूल्हा अंकों का जोड़ तोड़ बिठा रहा था कि दुल्हन ने रथ के पर्दे को हटाकर बाहर देखा। नज़र न टिके, ऐसी तेज धूप हरे भरे कैरों पर सुर्ख ढालू चमक रहे थे। कितने सुहाने, कितने मोहक। मुस्कुराते ढालुओं में दुल्हन की नज़र अटक गई। दूल्हे की बाहां पकड़कर दुल्हन अबोध बच्चे की तरह बोली, एक दफ़ा बही से नज़र हटाकर बाहर तो देखो, ये ढालू कितने सुंदर हैं। जरा नीचे जाकर दो तीन अंजुली ढालू तो ला दो। देखो, ऐसी जलती धूप में भी ये फीके नहीं पड़े। ज्यों-ज्यों धूप पड़ती है त्यों-त्यों रंग अधिक निखरता है इनका, और धूप में भी कैसा ये रंग उड़ जाता या सांवला पड़ जाता। दूल्हा फिर इंसान जैसा इंसान था, न अधिक सुंदर, न अधिक कुरूप। विवाह तो भरी जवानी में ही हुआ था, पर उसे कोई खास खुशी नहीं थी। पाँच बरस बाद होता तो भी चल जाता, हो गया तो भी अच्छा, कभी न कभी तो होना ही था। बड़ा काम निबट गया। नौलखे हार पर हाथ फिराते बोला, अरे, ये ढालू तो ठेठ गंवारों की पसंद है, तुम्हें इसकी ख्वाहिश कैसे हुई? खाने की इच्छा हो तो गांठ खोलकर छुहारे दूँ, नारियल दूँ, जी भर के खाओ। दुल्हन भी निपट गंवार निकली। हट करती हुई बोली, नहीं, मुझे तो बस ढालू ला दो, आपका एहसान मानूँगी। आप तकलीफ़ न उठाना चाहें तो मुझे इजाज़त दे दें, मैं तोड़ लाती हूँ।
दूल्हे ने फिर वही बात की, कहा इन कांटों से कौन उलझे? जो एकदम जंगली होते हैं वही ढालू तोड़ते हैं और वही खाते हैं। मखाने खाओ, बताशे खाओ, चाहो तो मिश्री खाओ। इन निम्बोली और ढालुओं की तो घर में बात मत करना, हंसेंगे लोग। हंसने दो। दुल्हन तो ये बात कहकर तुरंत रथ से कूद पड़ी। तितली की तरह कैर कैर पर उड़ती रही। कुछ ही देर में ओढ़नी भरकर सुर्ख ढालू ले आई। घड़े के पानी से उन्हें अच्छी तरह धोया, ठंडा किया। उसके होठों और ढालुओं का रंग एक सा, पर दूल्हे को न ढालुओं का रंग अच्छा लगा, न होठों का। वो तो हिसाब में उलझा हुआ था। दुल्हन ने काफ़ी निहोरे किए, पर वो ढालू खाने को राज़ी नहीं हुआ। दुल्हन ने कहा, आपकी इच्छा अपनी अपनी पसंद है। मेरा तो एक बार मन हुआ कि इन ढालुओं के बदले नौलखा हार केर में टांक दूँ, तब भी कम है। ढालू खाती दुल्हन के चेहरे की तरफ़ देखकर दूल्हा कहने लगा, ऐसी बेवकूफ़ी की बात फिर मत कहना, बापू बहुत नाराज़ होंगे। वो रूप के बजाय औरतों के गुणों की कदर करते हैं, उसका आदर करते हैं। दुल्हन मुस्कुराती हुई बोली हम्म अब मालूम हुआ, उनके डर से ही आप हिसाब में उलझे हुए हैं, पर सारी बातें अपनी अपनी जगह शोभा देती हैं। विवाह के समय हिसाब में फंसना, ये कहाँ का न्याय है? दूल्हे ने कहा, विवाह तो होना ही था, सो हो गया, पर हिसाब तो अभी बाकी है। विवाह के खर्च का सारा हिसाब संभला कर ठीक तीज के दिन मुझे व्यापार के लिए दिसावर जाना है। ऐसा शुभ मुहूर्त फिर सात बरस तक नहीं। पर गंवार दुल्हन को इस शुभ मुहूर्त की बात सुनकर रत्ती भर भी खुशी नहीं हुई। बात सुनते ही ढालुओं का स्वाद बिगड़ गया। लगा जैसे कोई दिल को दबाकर खून निचोड़ रहा हो। ये कैसी अनहोनी सुनी? एक बारगी उसे विश्वास ही नहीं हुआ। पूछा, क्या आप व्यापार के खातिर दिसावर जाएँगे? सुना है आपकी हवेली में तो दौलत के भंडार भरे हैं। दूल्हा गुमान भरे स्वर में बोला हाँ हाँ तो इसमें क्या शक है? तुम खुद अपनी आँखों से देख लेना। हीरे मोतियों के ढेर लगे हैं ढेर। पर दौलत तो दिन दूनी और रात चौगुनी बढ़ती रहे, तभी अच्छा है। और व्यापार तो बनिए का पहला धर्म। अभी तो दौलत बहुत बढ़ानी है। ऐसा बढ़िया मुहूर्त कैसे छोड़ा जा सकता है? दुल्हन ने फिर कोई बात नहीं की। बात करने से मतलब ही क्या था? एक एक करके सारे ढालू बाहर फेंक दिए। दूल्हे ने मुस्कुराकर कहा, मैंने तो तुम्हें पहले ही कह दिया था, ये ढालू तो गंवारों के खाने की चीज़ है। अपन बड़े आदमियों को ये अच्छे नहीं लगते। आखिर खाते नहीं बने तो तुम्हें भी फेंकने पड़े ना, और धूप में जली सो अलग। ये बात कहकर दूल्हा धूप का तखमीना लगाने के लिए रथ से बाहर देखने लगा। नज़र सुलग उठे, ऐसी तेज धूप। पीले फूलों से लदी हिंगानियों में अनगिनत झाड़ियाँ। उसे ऐसी लगी मानो ठौर ठौर आँख की लपटें उठ रही हो। दूल्हे ने परिहास करते हुए कहा, अब इन हिंगानियों की खातिर तो जिद नहीं करोगी? इनमें अच्छाई होती तो भला गडरिये इसे छोड़ते?
दुल्हन ने कोई जवाब नहीं दिया। चुपचाप सर झुकाए बैठी रही। सोचने लगी कि इस पति के भरोसे घर का आंगन छोड़ा माँ बाप की जुदाई सही, सहेलियों का झुंड, भाई भतीजे, तालाब का किनारा, गीत, गुड्डा गुड्डी का खेल, झुरनी, आंख में चौनी, धमा चौकड़ी, ये तमाम सुख छिटका कर इस पति का हाथ थामा। माँ की गोद छोड़कर पराए घर की आस की और ये ठीक तीज के दिन शुभ मुहूर्त की वेला व्यापार के लिए दिसावर जाना चाहते हैं। फिर ये बेशुमार दौलत किस सुख के लिए है? जीते जी काम आती नहीं और मरने पर कफन की गरज भी पूरी नहीं करती। किस सुख की आशा में इनके पीछे आई? किस अदृश्य हर्ष और संतोष के भरोसे पराई ठौर का निवास कबूल किया? कमाई, तिजारत, जायदाद और दौलत फिर किस दिन के लिए हैं? असली सुख के सौदे के बदले तीन लोक का राज्य हाथ लगे तो भी किस काम का? दुनिया की सारी दौलत के बदले भी बीता हुआ पल वापस नहीं लौटाया जा सकता। इंसान दौलत की खातिर है या दौलत इंसान की खातिर? फकत इसी हिसाब को अच्छी तरह समझना है। फिर कौन सा हिसाब बाकी रह जाता है? सोने का महात्म्य बड़ा है या काया का? सांस का या माया का? इस सवाल के जवाब में ही जीवन के सारे अर्थ पिरोए हैं। दूल्हा अपने हिसाब में डूबा था। दुल्हन अपने ख्यालों में गोता लगा रही थी और बैल अपनी चाल में मगन। चलने वाला मंजिल पर पहुंचेगा ही। आखिर सेठ की हवेली के सामने बारात आकर रुकी। गाजे, बाजे और ढोल नगारों के स्वागत के साथ दुल्हन रनिवास में पहुंची। जिसने भी देखा, सराहे बगैर न रह सका। रूप हो तो ऐसा, रंग हो तो ऐसा। शाम को रनिवास में घी के दिए जलाए गए। रात्रि के दूसरे पहर दूल्हा रनिवास में आया। आते ही दुल्हन को नसीहत देने लगा कि वो घर की इज्जत का पूरा पूरा ख्याल रखे, सास ससुर की सेवा करे, अपनी आबरू अपने हाथ। दो दिन के लिए शरीर की चाह क्यों जगाई जाए? दो दिन का सहवास पांच साल की तकलीफ देगा और वक्त बीतते क्या देर लगती है? देखते देखते पांच साल गुजर जाएंगे, फिर किस बात की कमी? यही रनिवास, यही चिराग, यही रातें और यही सेज। वो किसी बात की चिंता को पास न फटकने दे, पलक झपकते पांच बरस गुजर जाएंगे। नसीहत की ये अनमोल बातें दुल्हन चुपचाप सुनती रही। कुछ कहना, सुनना और करना तो उसके वश में था नहीं। जो पति की इच्छा, सो उसकी इच्छा। जो बापू की इच्छा, सो बेटे की इच्छा। जो लक्ष्मी की इच्छा, वही बापू की इच्छा। और जो लालच की इच्छा, वही लक्ष्मी की इच्छा। नसीहत की इन बातों में सारी रात ढल गई। रात के साथ झिलमिल झिलमिल चमकते नौ लाख तारे भी ढल गए और उधर उस खेजड़ी के नीचे मूर्छा टूटने पर भूत की आंखें खुली। चारों ओर देखा, सूना जंगल, सूनी हरियाली, गहरी खेजड़ी, गहरी छाया, झूलती सांगरियां पर दुल्हन कहाँ? कहाँ उसकी मदभरी आंखें, उसका खूबसूरत चेहरा, उसके गुलाबी होंठ। कहीं वो स्वप्न तो नहीं था?
मूर्छा के बाद होश में आते ही उसे ऐसे लगा, मानो उसके मन में छल कपट के मैल की जगह धारोष्ण दूध ने ले ली हो। ऐसा सूरज तो आज से पहले कभी नहीं होगा। बड़ा सा गुलाबी गोला, तमाम दुनिया में रोशनी ही रोशनी। कैसी मंद मंद हवा चल रही है, हवा के अदृश्य झूले में झूलती हरियाली। उसका मन नाना प्रकार के अनगिनत रूप धरकर कुदरत के कण कण में समा गया। अरे, आज से पहले तो कभी सूरज इस तरह अस्त नहीं हुआ। पश्चिम दिशा में मानो गुलाल ही गुलाल छितरा गया हो। धरती पर न तो खटकती हुई रोशनी, न पूरा अंधेरा, न गगन में चाँद, न सूरज और ना ही कोई तारा। गोया कुदरत ने झीना घूंघट डाल लिया हो। चेहरा भी दिखता है और घूंघट भी। अब कुदरत ने फिर चुंदरी बदली। नवलख तारों जड़ी सांवली चुंदरी। धुंधला धुंधला चेहरा दिख रहा है। धुंधले वृक्ष, धुंधली हरियाली। गोया स्वप्न का ताना बाना बुना जा रहा हो। पहले तो कुदरत कभी इतनी मोहक नहीं लगी। ये सब दुल्हन के चेहरे का ही करिश्मा है और उधर दुल्हन का पति उस यौवन से मुँह फिराकर दिसावर की राह चल पड़ा। कमर पर हीरे मोतियों की नौली बंधी है। कंधे पर आगे पीछे लटकती दो गठरियाँ और सामने आकाश पर चमकता व्यापार का अखंड सूरज। सुख, लाभ और कमाई का क्या पार। जाते हुए वो उसी खेजड़ी के पास से गुजरा। भूत ने उसे तुरंत पहचान लिया। आदमी का रूप धरकर उसे राम राम किया। पूछा, भाई, अभी तो विवाह के मांगलिक धागे भी नहीं खुले, इतनी जल्दी कहाँ चल दिए? सेठ के लड़के ने कहा, क्यों, मांगलिक धागे क्या दिसावर में नहीं खुल सकते? भूत काफ़ी दूर तक उसके साथ चलता रहा। सारी बातें जान ली कि वो पाँच साल तक परदेश में व्यापार करेगा। अगर ये मुहूर्त चुक जाता तो अगले सात साल तक ऐसा बढ़िया मुहूर्त हाथ न लगता। सेठ के लड़के की बोल चाल, उसके स्वभाव को गौर से देखने भालने के बाद ही भूत ने अपनी राह ली। मन ही मन सोचने लगा कि सेठ के लड़के का रूप धरकर सवेरे ही सेठ की हवेली पहुँच जाए तो पाँच साल तक तो कोई पूछने वाला नहीं। ये बात तो खूब बनी, क्या उम्दा मौका हाथ लगा है, आगे की आगे देखी जाएगी। भगवान ने आखिर बिनती सुन ली, फिर तो उससे एक पल भी गंवाया न गया। हु बहू सेठ के लड़के का रूप धरकर गाँव की तरफ़ चल पड़ा। मन में न खुशी की सीमा थी, न आनंद की। एक पहर दिन बाकी था तो भी काफ़ी अंधेरा हो गया। उत्तर से विकराल काली पीली आंधी आती नज़र आई। आंधी धीरे धीरे चढ़ने लगी धीरे धीरे अंधेरा बढ़ने लगा। सूरज के होते हुए भी अंधेरा, हाथ को हाथ नहीं सूझ रहा था। कुदरत को भी कैसे कैसे सपने आते हैं। कुदरत के इस स्वप्न के बिना ज़मीन पर बिछी हुई पैरों तले की धूल को सूरज ढकने का मौका हाथ ही कब आता है।
ज़मीन पर पड़ी धूल आकाश पर चढ़ गई। अंधड़ की मार से सारा वातावरण चित्कार उठा। पहाड़ों तक की जड़ें हिला देने वाली आंधी। खोखले दंभ वाले विशाल वृक्ष चरर मरर करके उखड़ने लगे। नम्रता रखने वाली लचीली झाड़ियाँ आंधी के साथ ही इधर उधर झुकने लगी, उनका कुछ न बिगड़ा। पैरों तले रौंदी जाने वाली घास का तो कुछ भी अनिष्ट नहीं हुआ। हाल चाल पूछती, दुलारती, सहलाती हुई आंधी ऊपर से निकल गई। सारी वनस्पति मानो पालने में झूलने लगी। पात पात और कोपल कोपल की ठीक से संभाल हो गई। बड़े परिंदों को झपाटे लगने लगे। छोटे पक्षी डालों से चिपक कर बैठ गए। उड़ना मुमकिन ही नहीं था। समूचे आकाश पर आंधी का साम्राज्य था। चारों ओर तेज सरसराहट, गोया जंगल कराह रहा हो। सूरज के तपतेज को धरती की धूल निगल गई। अद्भुत है अद्भुत है आंधी का ये नृत्य। अद्भुत है रेत का ये घूमर। समूची कुदरत इस तूफ़ान में छुप गई। सारा ब्रह्मांड एकाकार हो गया। न आकाश दिखता है, न सूरज, न पहाड़, न वनस्पति और न ज़मीन। निराकार अगोचर। कुदरत की जरा सी जमहाई के सामने न इंसान के ज्ञान की कोई हस्ती है, न उसकी ताकत की कुछ औकात, न उसके अहंकार की कुछ क्षमता है और न उसके क्रियाकलाप की कोई हैसियत। कुदरत की छवि का दूसरा चित्र थोड़ा थोड़ा उजला और छितराने लगा। हाथ को हाथ सूझने लगा पल पल उजाले का अस्तित्व फैलने लगा। धीरे धीरे कुदरत की छवि स्पष्ट दिखाई देने लगी। पहाड़ की ठौर पहाड़, सोने की थाली का सा गोल सूरज, वृक्षों की ठौर वृक्ष, झाड़ियों की ठौर झाड़ियाँ, हवा की ठौर हवा। ये क्या जादू हुआ कि यकायक तड़ातड़ मूसलाधार पानी बरसने लगा, बूंद से बूंद टकराने लगी, गोया बादलों के मुँह खोल दिए गए हों। कुदरत स्नान करने लगी और उसका जर्रा जर्रा नहा गया। नदी नालों में पानी बहने लगा, चारों ओर पानी ही पानी। नहाती हुई कुदरत को देखकर सूरज की रोशनी सार्थक हुई। भूत सोचने लगा कि ये कुछ देर में क्या माजरा हुआ। देखने पर भी उसे विश्वास न हुआ कि ये कुदरत की कैसी हरकत है। ये क्या हुआ, कैसे हुआ? कहीं उसके मन की आंधी तो बाहर प्रकट नहीं हो गई। कुदरत की ये लीला कहीं उसके मन में ही तो दबी हुई नहीं थी। इसी वहम के जौम में वो तेज तेज चलने लगा। मन ही मन तदबीर सोचता जा रहा था और राह चलता जा रहा था। वो सीधा हवेली न जाकर पहले सेठ की दुकान पर पहुँचा। हिसाब किताब करते हुए सेठ ने बेटे को देखा तो भी उसका मन नहीं माना।
दिसावर के लिए गया हुआ बेटा वापस कैसे आ सकता है? आज दिन तक तो उसने कभी उसका कहना नहीं टाला। विवाह होने के बाद इंसान किसी काम का नहीं रहता। ये सब किया धरा सेठानी का है। अब हो चुकी कमाई। या तो व्यापार की हाजिरी बजा लो या औरत की। बापू के होठों पर आती बात को बेटा बगैर कहे ही समझ गया। हाथ जोड़कर बोला, बापू, पहले आप मेरी बात तो सुनो। व्यापार के लिए सलाह मशविरा करने के लिए ही वापस आया हूँ। अगर आपकी मर्ज़ी नहीं होगी तो घर गए बगैर वापस मुड़ जाऊँगा। रास्ते में समाधि लगाए एक महात्मा के दर्शन हो गए। सारे शरीर पर दीमक की तहें थी। मैंने सुथराई से दीमक हटाई, कुएँ से पानी लाकर उन्हें नहलाया, पानी पिलाया, खाना खिलाया। तो महात्मा ने खुश होकर वरदान दिया कि सवेरे पलंग के नीचे उतरते ही मुझे रोज़ाना, बापू रोज़ाना पाँच मोहरें मिलेंगी। दिसावर जाने की बात सोचते ही वरदान खत्म हो जाएगा। अब आप जो हुक्म दें, मुझे मंजूर। ऐसे अप्रत्याशित वरदान के बाद तो जो हुक्म होना था, वही हुआ। सेठ खुशी खुशी बात मान गया। सेठ के साथ सेठानी भी खुश हुई। इकलौता बेटा आँखों के सामने रहेगा और कमाई की जगह कमाई का जुगाड़ तो हो ही गया। दुल्हन को खुशी के साथ आश्चर्य भी और गर्व भी हुआ कि भला ये रूप छोड़कर कौन दिसावर जा सकता है। तीसरे दिन ही वापस लौटना पड़ा। दुकान का हिसाब किताब और भोजन करके पति दो घड़ी रात ढलने पर रनिवास में आकर सो गया। चारों कोनों में घी के दिए जल रहे थे, फूलों की सेज, ऐसे इंतज़ार से बढ़कर कोई आनंद नहीं। पायल की झनक झनक झनकार सुनाई दी। इस झनकार से बढ़कर कोई सुर नहीं। सोलह सिंगार से सजी दुल्हन रनिवास में आई। इस सौंदर्य से बढ़कर कोई छवि नहीं। समूचे रनिवास में इत्र फुलैल की खुशबू छा गई। इस खुशबू से बढ़कर कोई महक नहीं। इस महक ने ही तो उस खेजड़ी के मुकाम पर भूत की सोई भावनाओं को जगाया था। और आज रनिवास में प्रत्यक्ष नज़रों का मिलन हुआ। इतनी जल्दी मनचाही हो जाएगी, इसका तो स्वप्न में भी ख्याल नहीं था। दुल्हन निसंकोच पास आकर बैठ गई। घूंघट क्या हटाया, मानो तीनों लोकों का सर्वोपरि सुख जगमगा रहा हो। इस रूप की तो छाया भी दमकती है। दुल्हन मुस्कुराती हुई बोली, मैं जानती थी, तुम बीच राह से ही लौट आओगे। ये तारों भरी रात इस अवसर पर आगे नहीं बढ़ने देती। इस संकल्प के स्वामी थे तो फिर मेरे रोकने के बावजूद गए ही क्यों? मेरी मनौती सच हुई। ये सुनते ही पति के मन में बवंडर सा उठा। इस पवित्र दूध में कीचड़ कैसे मिलाए? इसे छलने से बढ़कर कोई पाप नहीं। ये तो इसे अपना असली पति मानकर इतनी खुश हुई है।
इससे बदतर झूठ और क्या हो सकता है? ये झूठ का अंतिम छोर है, आखिरी हद। इस अबोध प्रीत के साथ वो दगा कैसे करे? प्रीत करने के बाद तो भूर्ती का मन भी धुल जाता है। कोई बराबरी का हो तो छलबल की तलवार ताकत भी आजमाए, पर नींद में सोए हुए का गला चाक करने पर तो कलंक ही मिलेगा। भूत थोड़ा खिसक कर दूर हुआ। बोला, क्या मालूम मनौती सच हुई या नहीं? पहले पूरी छानबीन तो कर लो कि मैं कहीं दूसरा आदमी तो नहीं, कोई मायावी तो तुम्हारे पति का रूप धरकर नहीं आ गया। दुल्हन ये बात सुनकर पहले तो कुछ चौंकी, फिर नजर गड़ाकर पास बैठे व्यक्ति को अच्छी तरह देखा। हूबहू वही चेहरा, वही रंगरूप, वही नजर, वही बोली। वो तुरंत समझ गई कि पति उसके शील को परखना चाहता है। मुस्कुराहट की आभा छितराते बोली, मैं सपने में भी पराए मर्द की छाया तक का परस न होने देती, तब खुली आंखों से तो ये बात मुमकिन नहीं। अगर दूसरा आदमी होता तो मेरे शील की आंख से कभी का भस्म हो गया होता। पहले तो ये बात भूत को चुभी, होठों पर आई हुई बात को वो तुरंत निगल गया कि तब तो इसके शील में अवश्य ही खोट है। वो भस्म हो जाता तो उसका शील सच्चा था। असलियत में दूसरा आदमी होते हुए भी जब वो भस्म नहीं हुआ तो उसका शील एकदम बुझा हुआ है। पर दूसरे ही पल बात का दूसरा पहलू सोचते ही उसका गुस्सा ठंडा पड़ गया। उल्टा वो बेहद खुश हुआ। सोचने लगा कि फकत चेहरे से ही क्या होता है। अगर वो सच्चा पति होता तो व्यापार के लालच में औरत की ये माया कैसे छोड़ सकता था? क्या उसने इसलिए इसका हाथ थामा कि ऐसे रूप को विरह की आग में जलने के लिए छोड़कर चलता बने? कोई अंधा भी इस रूप की आभा को नजरअंदाज नहीं कर सकता। तब वो आंखें रहते हुए भी किस तरह अंधा बना? अग्नि की साक्षी में सात फेरे लगा लिए तो क्या हुआ? उसकी प्रीत में सच्चाई कहाँ है? और भूत होकर भी मैंने सच्ची प्रीत की। छल करते हुए मेरा दिल कांपता है। मेरी प्रीत सच्ची है, मेरी चाह खरी है, तभी तो दोनों का सत बच गया। पर फिर भी दुराव रखने से प्रीत को ठेस लगेगी। असलियत बताए बगैर इस रनिवार में सांस लेना भी दूभर है। भूत पास खिसक कर कहने लगा, दरअसल मैं हूं तो दूसरा आदमी ही, पर फिर भी तुम्हारा शील खरा है, क्योंकि मेरी प्रीत सच्ची है। मंडप के असली पति की प्रीत झूठी है, तभी तो वो ऐसे रूप से मुंह फिराकर विरह के लिए चल पड़ा। पर दुल्हन सच झूठ की पहचान कैसे करे? ये बातें रत्ती भर भी उसके पल्ले नहीं पड़ी। स्वयं माँ बाप ने जिसे अपना बेटा मान लिया, उस हूबहू शक्ल वाले आदमी को अपना पति मानने में कैसा संकोच भला? शक्ल और रंग रूप ही तमाम रिश्तों की सबसे बड़ी पहचान है। तत्पश्चात उस भूत ने दुल्हन को सारी बात बताई कि किस तरह उस खेजड़ी के मकाम पर उसका रूप देखकर उसकी क्या दशा हुई।
उसके रवाना होते ही वो कैसे मूर्छित हुआ, वापस उसे कब होश आया, परदेश जाते हुए उसके पति के साथ उसकी क्या क्या बातें हुई, फिर उसका रूप धरकर कैसे इस हवेली पर आने का उसने निश्चय किया। राह चलते हुए आंधी पानी की बात भी विस्तार से कही। दुल्हन कठपुतली की तरह गुमसुम बैठी सारी बातें सुनती रही। क्या इसी बात को सुनने की खातिर विधाता ने उसे कान दिए हैं? उसकी कलाई को सहलाते हुए भूत आगे कहने लगा, माँ बाप को तो रोज की पांच मोहरों और दुकान की कमाई से मतलब है, वास्तविक भेद से उनका कोई लेना देना नहीं, पर तुम्हें न जताने पर प्रीत के मुंह पर कालिक पुत जाती। अगर मैं ये भेद प्रकट न करता तो पांच साल तक तुम स्वप्न में भी असलियत न जान पाती। तुम मुझे असली पति मानकर ही सहवास करती, पर मेरा मन नहीं माना। मैं अपने मन से सही बात कैसे छुपाता? आज से पहले बहुत सी औरतों के शरीर में घुसकर मैंने उन्हें काफी तकलीफ दी है, पर मेरे मन की ऐसी दशा कभी नहीं हुई। राम जाने इतनी दया मेरे मन के किस कोने में छिपी थी। इसके बावजूद अगर तुम्हारी इच्छा न हो तो मैं इसी पल वापस चला जाऊंगा और जीते जी इस ओर मुंह नहीं करूंगा। तुम्हें तड़पा कर मुझे प्रीत का आनंद नहीं चाहिए। फिर भी उम्र भर तुम्हारा एहसान मानूंगा कि तुम्हारी प्रीत की वजह से मेरे हृदय का जहर अमृत में बदल गया। औरत के रूप और मर्द के प्रेम की यही तो सर्वोच्च मर्यादा है। अब रूप की पुतली के होंठ खुले। वो बोली, अभी तक ये बात मेरी समझ में नहीं आई कि ये भेद प्रकट होने से ठीक रहा या प्रकट न होने से ठीक रहता। कभी मुझे पहली बात ठीक लगती है तो कभी दूसरी। दुल्हन की आंखों में नजर गड़ाकर भूत कहने लगा, प्रसव वेदना को भला बांझ क्या समझे? इस पीड़ा में ही कोख का चरम आनंद निवास करता है। सच्चाई और कोख के सृजन की पीड़ा एक सी होती है। इस सच्चाई को छिपाने में न तो पीड़ा है न ही आनंद। वो तो फकत हकीकत का भ्रम होता है, आनंद का ढोंग। मैंने कई औरतों के शरीर में प्रवेश किया, तब कहीं जाकर हकीकत के भ्रम की ठीक से पहचान हुई। मैं कई ऐसी सती सावित्री औरतों को जानता हूं जो सहवास के समय पति के चेहरे में किसी और का चेहरा देखती हैं। यूं कहने को तो वो पराये मर्द की छाया का भी परस नहीं करती, पर पति के बहाने किसी दूसरे चेहरे के ख्याल में कितना पतित्व है। उसकी सही पहचान जितनी मुझे है, खुद विधाता को भी नहीं। पतिव्रता औरतों के तमाशे मैंने बहुत देखे हैं और डर तो फकत बदनामी का है। भेद खुलने का डर न हो तो स्वयं भगवान भी पाप करने से न चूकें। अब जो भी तुम्हारी इच्छा हो जाहिर कर दो। मैंने तो भूत होकर भी कोई बात नहीं छिपाई।
ऐसी Paheli से तो आज तक किसी औरत का सामना नहीं हुआ होगा। स्वेच्छा से परकिया होने की बात तो अलग ही है। पराई औरत पराए मर्द की खातिर किसका मन ललायित नहीं होता, पर सामाजिक प्रतिष्ठा की वजह से पर्दा नहीं हटाया जा सकता। पर पर्दे के पीछे जो होना होता है वो तो होता ही है। सोच विचार कर ऐसी बात का जवाब देना कितना दूभर है। वो इस तरह गुमसुम बैठी रही, मानो बोलना ही भूल गई हो। इतनी बातें सुनने के बाद मानो वो नितांत गूँगी हो गई। दुल्हन के दिमाग में अचीती एक लहर उठी। वो सोचने लगी, जन्म के समय थाल के बदले सूप बजा। घर वालों को कोई खास खुशी नहीं हुई। लड़का होता तो अधिक खुश होते। माँ बाप की नज़र में पूरा बढ़ने में वक्त लगता हो तो बेटी का शरीर बढ़ने में भी कोई वक्त लगे। दसवां साल लगते ही माँ बाप उसके पीले हाथ करके पराए ठिकाने भेजने की चिंता करने लगे। वो न तो आँगन में समाती थी न गगन में। छाछ और लड़की मांगने में कैसी शर्म? रिश्ते पर रिश्ते आने लगे। उसके रूप की चर्चा चारों ओर हवा में घुल गई थी। सोलह साल पूरे करने मुश्किल हो गए। माँ की कोख में समा गई, पर घर के आँगन में न समा सकी। अचानक इस हवेली से नारियल आया। उसकी किस्मत कि घर वालों ने नारियल लौटाया नहीं। ये हवेली न होकर अगर कोई दूसरा घर होता, तब भी उसे तो जाना ही था। जिसके लिए घर वालों की मर्ज़ी होती, उसी का हाथ थामना पड़ता। पति व्यापार और हिसाब किताब में खोया रहता। उसकी नज़र में हंडिया के पैंदे और औरत के चेहरे में कोई फ़र्क नहीं। फटता हुआ जोबन भी वैसा और फटती हुई मिट्टी भी वैसी। न रथ में पत्नी की मन की बात समझे और न ही रनिवास में। सूना रनिवास और फीकी सेज छोड़कर अपने व्यापार को चल दिए, वापस मुड़कर भी नहीं देखा। और आज भूत वाली प्रीत की रोशनी के सामने तो सूरज भी धुंधला गया। सात फेरे वाला पति जबरन रवाना हुआ तो उसका वश नहीं चला। भूत वाली इस प्रीत के सामने भी उसका वश कहाँ चला? जाने वाले को रोक न सकी तो फिर रनिवास में आने वाले को कैसे रोके? ये प्रीत दर्शाता है तो कानों में तेल कैसे डाल ले? पति ने उसे इस तरह मझधार में छोड़ दिया और भूत होते हुए भी इसने प्रीत जताई तो वो कैसे इनकार करे? अगर स्वप्न वश में हो तो प्रीत वश में होना। वो अपनी सुध बुध बिसरा कर भूत की गोद में लुढ़क गई। कहीं ये दुल्हन के मन का ही भूत तो नहीं था जो साकार रूप धरकर प्रकट हुआ। फिर अपने मन से क्या दुराव? जहाँ भाषा अटक जाती है, वहाँ मौन काम करता है। अब कुछ भी कहना सुनना शेष नहीं रहा। स्वतः ही एक दूसरे के अंतस की बात दोनों समझ गए। फिर चराग की रोशनी लुप्त हुई और अंधेरा उजाले का रूप धरकर दीप दीप करने लगा। सेज के मुरझाए हुए फूलों की पंखुड़ी पंखुड़ी खिल उठी। रनिवास की रोशनी सार्थक हुई। रनिवास का अंधेरा सार्थक हुआ।
आकाश के नवलख तारों की जगमगाहट आप ही बढ़ गई। ऐसी रसीली रातों के होते वक्त गुजरते क्या देर लगती है। चुटकियों में दिन बीतने लगे, खूब व्यापार बढ़ा, खूब लेन देन हुआ, खूब प्रतिष्ठा बढ़ी। माँ बाप खुश थे ही, सारा इलाका भी सेठ के लड़के से बेहद खुश था। वक्त बेवक्त सभी के काम आता, दूसरे बनियों की माफिक गले नहीं काटता था। निपट संयमी, सदाचारी, दुकान पर आने वाली औरतों की तरफ नजर उठाकर भी नहीं देखता था। छोटी को बहन और बड़ी को मां समान मानता था। उसका नाम लेते ही लोगों का मन श्रद्धा से भर जाता था। उसमें फकत एक ही बात की कमी थी कि परदेश से सेठ के लड़के का पत्र आता तो उसे फाड़ कर फेंक देता, वापस कोई जवाब नहीं। इस आनंद और यश के बीच देखते ही देखते तीन बरस गुजर गए। गोया मीठा सपना बीता हो। भूत भी उस हवेली में रस बस गया, मानो सेठ का ही सगा बेटा हो। बहू भी रनिवास के नशे में विभोर थी। रनिवास के इंतजार में उगते ही दिन अस्त हो जाता, रनिवास में घुसते ही पल भर में रात ढल जाती। बहू को आशा ठहरी। तीसरा महीना उतरने वाला था। गर्भ रहने की खुशखबरी सुनकर सेठ ने सवा मन गुड़ अपने हाथों से बांटा। लोगों ने सवा मन सोना मानकर कबूल किया। सेठ ने उम्र में पहली दफा ये उदारता बरती थी। आज हाथ खुला है तो आगे भी कुछ न कुछ मिलेगा। बेटे बहू ने भी चुपके चुपके बहुत दान पुण्य किया। हर्ष के नवलख तारों के बीच अब नया चांद जुड़ेगा। कोख का चांद आकाश के चांद से सदा बढ़कर होता है। दोनों पति पत्नी को बेटी की बेहद चाह थी। खूब खुशियां मनाएंगे। बेटा कौन से स्वर्ग ले जाता है, राम जाने किसकी शक्ल पर जाए। संतान के जन्म की बजाय संतान होने की कल्पना में अधिक सुख होता है। कोख में संतान के साथ साथ सपने भी पलते हैं। दिन घोड़े की गति से दौड़ने लगे। पांच महीने बीते और सात महीने पूरे हुए। ये नौवां महीना उतरने वाला है। बहू दिन भर रनिवास में सोई रहती। उसकी सेवा में तीन दासियां आठों पहर हाजिर रहती। एक रात पति की गोद में सोई बहू मुंह उठाकर बोली, कई दफा सोचती हूं, अगर उस दिन खेजड़ी की छाया में आराम करने नहीं ठहरते तो राम जाने मेरे ये चार साल किस तरह कटते। मुझे तो लगता है कि कटते ही नहीं। भूत बोला, तुम्हारे दिन तो जैसे तैसे निकल ही जाते, मेरी क्या दशा होती सोचो। झाड़ी झाड़ी पेड़ पेड़ पर भूत की योनि पूरी करता। उस दिन सुमत सूझी कि मैं तुम्हें लगा नहीं। मुझे तो आज भी विश्वास नहीं होता कि मैं जिंदगी का आनंद भोग रहा हूं या कोई सपना देख रहा हूं। चिकने रेशमी बालों पर अंगुलियां फिराते फिराते रात फिसल गई। उधर सुदूर दिसावर में बहू का परिणेता रात के अंतिम पहर में उठ बैठा।
आलस मरोड़ जम्हाई लेकर घड़े से ठंडा पानी पिया। चारों ओर देखा, एक सा अंधेरा, झिलमिलाते हुए एक सितारे, किसी भी दिशा में रोशनी नहीं। सोचने लगा कि रात और भी छोटी होती तो कितना अच्छा होता। क्या ज़रूरत है इतनी लंबी रातों की? सोने सोने में ही आधी ज़िंदगी गुजर जाती है और नींद में तो व्यापार और लेन देन हो नहीं सकता, वरना दूनी कमाई होती। फिर भी दौलत कम इकट्ठी नहीं की, बापू बेहद खुश होंगे। बीच बीच में आसपास के व्यापारी मिलते रहते थे, उसे वहाँ पाकर उन्हें बहुत आश्चर्य होता था। एक दफ़ा एक ने पूछ ही लिया कि वो गाँव से कब वापस आया। ये सुनकर उसे भी कम आश्चर्य नहीं हुआ। जवाब दिया कि उसने तो अभी गाँव की तरफ़ मुँह भी नहीं किया। वो पागल तो नहीं हो गए? लोगों ने ज़ोर देकर कहा, विस्तार से सारी बात बताई, फिर भी उसे विश्वास नहीं हुआ। वो जब यहाँ है तो वहाँ कैसे हो सकता है? कमाई सहन नहीं होती, सो ईर्ष्यालु लोग उसे चक्कर में डालना चाहते हैं, पर वो भी कोई ऐसा ना समझ नहीं। उनके भी कान कतरे जैसा है, कमाई और व्यापार में और अधिक मन लगाने वाला। पर आज अल सवेरे ही एक भरोसेमंद पड़ोसी ने खबर दी कि बहू को तो बच्चा होने वाला है, बल्कि शायद हो गया हो। सेठ का लड़का बीच में ही बोला, अगर ऐसी बात होती तो घर वाले मुझे ज़रूर खबर करते। मैंने पाँच सात चिट्ठियाँ दी, एक का जवाब ना आया। पड़ोसी ने कहा, भले आदमी, जरा सोचो तो सही घर वाले क्यों खबर करते, किसको करते? उनका लड़का तो बीच राह से तीसरे दिन वापस आ गया। एक महात्मा के दिए हुए मंत्र से सेठ जी को रोज़ाना पाँच मोहरें देता है और हवेली पर तो राम की मेहर है। गाजो बाजो और उत्सवों के ठाट, रनिवास में घी के दिए जलते हैं घी के। हाँ, अब मालूम हुआ कि आपकी शक्ल हूबहू सेठ जी के लड़के से मिलती है। विधाता का खेल, खुद सेठ जी देख लें तो भी न पहचान सकें। अब बातचीत करने पर मालूम हुआ कि शक्ल तो ज़रूर मिलती है, पर आप दूसरे हैं। अरे भला मैं दूसरा कैसे हुआ? अब लगता है कि कल परसों में ही जाना पड़ेगा। सो सेठ के लड़के ने अपना धंधा समेटा, मुनीम को हिसाब किताब समझाया और अपने गाँव की ओर चल पड़ा। वही जेठ का महीना, लुओं के अंधड़ शोर मचा रहे थे। करीलों पर सुर्ख ढालू देखकर यकायक उस दिन वाली बात याद आ गई। सोचा, बहू की अगर ऐसी ही पसंद है तो अपना क्या जाता है, कौन से पैसे लगते हैं? पके हुए ढालू तोड़कर अंगोछे के पहलू में बाँध लिए। वो हवेली पहुँचा तो आँगन में औरतों का जमघट लगा था। सेठ सेठानी घबराए हुए मनौती पर मनौती बोल रहे थे। भूत वाला पति ऊपर रनिवास के दरवाजे पर खड़ा था, उदास, उद्विग्न। बहू नीचे सौरी के अंतर कराह रही थी। बच्चा अटक गया था। दाइयाँ अपने हुनर आजमा रही थी। इतने में आँगन के इस चिल्ल पौ के दरमियान सात फेरों का परिणेता धूल से अटा हुआ, बेहिचक आँगन में आ खड़ा हुआ। कंधे पर ढालुओं का अंगोछा लटक रहा था। माँ बाप के चरणों में शीश नवाकर प्रणाम किया। ये क्या माजरा है? हूबहू बेटे से शक्ल मिलती है। गर्द से सना है तो क्या हुआ?
दौलत के लालच में कोई मायावी तो नहीं आ गया? अत्यधिक आश्चर्य भी गूँगा होता है। माँ बाप ने बोलना भी चाहा तो उनसे बोला नहीं गया। औरतों के गले का राग बदल गया। हाय दैया, एक ही शक्ल के दो पति, कौन सच्चा कौन झूठा? ये कैसा कौतुक, ये कैसा तमाशा? कोई इधर भागी, कोई उधर। सॉरी के भीतर से पत्नी का कराहना सुनकर वो फ़ौरन सारी बात समझ गया। सुनी सो खबर सच्ची, ऐसा छल किसने किया? कैसे हो इसकी पहचान? लोग किसके कहे का विश्वास करेंगे? सहसा ऊपर रनिवास के दरवाजे पर खड़े युवक पर उसकी नज़र पड़ी। ओह, ये तो वास्तव में हूबहू उसका हमशक्ल है। मायावी के छल का कौन मुकाबला कर सकता है? उसकी रगों में खून जम गया। हो, ये अनहोनी कैसे हुई? प्रीत वाले पति के कानों में तो फकत चच्चा का कराहना गूंज रहा था। उसे तो किसी दूसरी बात का होश ही नहीं था। हवा थम गई थी, सूरज थम गया था। कब ये कराहना बंद हो और कब कुदरत का बंधन खुले। बापू के मुँह की ओर देखते हुए बेटा बोला, मैं तो चार साल से दूर दिसावर में था। फिर समझ में नहीं आता कि बहू को गर्भ कैसे रह गया। तुम्हें कुछ तो अक्कल से काम लेना था। सेठ ने मन ही मन सारा हिसाब लगा लिया। बोला, तू है कौन? मेरा लड़का तो तीसरे ही दिन वापस आ गया था। यहाँ एआरी की दाल तो नहीं गलने वाली। बापू के मुँह से ये बोल सुनकर बेटे को बेहद आश्चर्य हुआ। चुप रहने पर तो सारी बात बिगड़ जाएगी। तुरंत बोला, चार साल तक बेशुमार कमाई करके दिसावर से बाप के घर आया। इसमें अय्यारी की कौन सी बात है? तुम्ही ने तो जबरन भेजा था। सेठ ने कहा, नहीं चाहिए मुझे ऐसी कमाई। तू मुझे कमाई का क्या लालच दिखा रहा है? जिस राह से आया है उसी राह से सीधे सीधे चलता बन, वरना बुरी बीतेगी। बापू, तेरा तो दिमाग ही फिर गया लगता है। उसने माँ के मुँह की ओर देखकर पूछा, माँ, क्या तू भी अपने कोख के बेटे को नहीं पहचानती? माँ इस सवाल का क्या जवाब देती? उसकी जबान तो मानो तालू से चिपक गई। वो टुकुर टुकुर पति के चेहरे की तरफ़ देखने लगी। माँ ने कुछ जवाब न दिया तो बेटा भी असमंजस में पड़ गया। सहसा उसे ढालुओं की बात याद आई। कांपते हाथों से तुरंत अंगोछा खोला, लाल लाल ढालुओं को बापू के सामने करते बोला, बहू को उस दिन के ढालुओं की बात तो पूछो, वो सारा किस्सा बता देगी। उस दिन उसने स्वयं ही तोड़कर ढालू खाए थे। आज मैं अपने हाथों से तोड़कर लाया हूँ। एक दफ़ा पूछो तो सही, आप फरमाए तो मैं बाहर खड़े खड़े पूछ लूँ। सेठ को गुस्सा आ गया, बोला, पागल कहीं का, ये समय ढालुओं की बात पूछने का है। बहू मौत से जूझ रही है और तुम्हें ढालुओं की पड़ी है। भाड़ में जाएँ तेरे ये ढालू। मैं ये बेतुकी बातें सुनते ही सारी बात समझ गया हूँ। मेरी बहू गंवारों की तरह हाथों से तोड़कर ढालू खाएगी। इज़्ज़त प्यारी हो तो यहाँ से दफ़ा हो जा, वरना इतने जूते पड़ेंगे कि कोई गिनने वाला ना मिलेगा।
बेटे ने कहा, बाप के जूतों की कोई परवाह नहीं, पर सचमुच मैंने भी उस दिन रथ में ठीक यही बात कही थी। सौरी के भीतर बहू का कराहना उसी तरह जारी था। दाइयों ने कई दफ़ा पूछा, फिर भी बच्चे को कटाकर निकलवाने को वो तैयार नहीं हुई। बमुश्किल मरने से बची। बहू की आँखों के आगे कभी अंधेरा छा जाता तो कभी बिजलियाँ जगमगाने लगती। हवेली से भागी औरतों के ज़रिए ये बात हवा की तरह घर घर में फैल गई। देखते ही देखते सेठ की हवेली के सामने मेला लग गया। ऐसी अनहोनी बात का स्वाद तो जबान को बरसों में मिलता है। हर एक की जबान के पंख लग गए। एक ही शक्ल के दो पति, एक तो चार साल पहले से रनिवास में ऐश कर रहा है और एक आज दिसावर से लौटा है। बहू सौरी में प्रसव पीड़ा से कराह रही है। खूब तमाशा हुआ। देखना है कि धन्ना सेठ इस मामले को कैसे निपटाते हैं और कैसे छुपाते हैं। भला ऐसी बात पर पर्दा कौन डालने देगा? लोग चबा चबा कर फिर से जुगाली करने लगते। अपनी हवेली के चारों ओर ये जमघट देखा तो सेठ की एड़ी से चोटी तक आग लग गई। थूक उछालते कहने लगा, मेरे घर की बात है, हम आप ही निपट लेंगे, बस्ती वाले क्यों टांग अड़ाते हैं? मैं कहता हूँ कि बाद में आने वाला आदमी छली है, मैं अपने नौकरों से धक्के देकर उसे निकलवा दूँगा। दिन दहाड़े ये मक्कारी नहीं चल सकती। बेटा चिल्लाया, बापू, तुम ये क्या पागलपन कर रहे हो? सूरज को तवा और तवे को सूरज बताते हो? तुम जैसे भी चाहो पूरी छानबीन कर लो, ये तो सरासर अन्याय है। इन दौलतमंद लोगों को नीचा दिखाने का मौका कब कब मिलता है? लोग बाग भी अड़ गए कि खरा न्याय होना चाहिए, दूध का दूध और पानी का पानी। कसूरवार को वाजिब सजा मिले। यूँ दो पतियों का रिवाज चल निकला तो कैसे निभेगी? अमीरों का तो कुछ नहीं, गरीबों का जीना हराम हो जाएगा। बस्ती की उपेक्षा नहीं की जा सकती, चाहे कितना ही दौलत का ज़ोर क्यों न हो, कंधा देने वाले किराए पर नहीं आएँगे। मामला काफ़ी उलझ गया। दोनों अपनी अपनी जगह अपनी अपनी बात पर अड़ गए। कोई भी पीछे हटने को तैयार नहीं। न सेठ और न बिरादरी वाले लोगों की जबान थी और बहू के कान थे। सो उस तक भी सारी खबर पहुँच गई। औरत की ज़िंदगी में राम जाने कैसी कैसी बातें सुननी पड़ेंगी, कैसे कैसे अपमान सहने पड़ेंगे और कैसे कैसे तमाशे देखने पड़ेंगे। आखिर एक दिन तो ये झमेला होना ही था। चार साल तो स्वप्न की तरह अदृश्य हो गए। भला स्वप्न के दिलासे से कब तक मन को समझाया जा सकता है? कितना उसका सहारा और कितनी उसकी गहराई। किसी पुराने खंडहर की चमगादड़ों की तरह भीड़ इधर उधर चक्कर लगाने लगी। ये मामला निपटाए बगैर तो गले से कौर नहीं निकला जा सकता। सौरी का दरवाज़ा खोलकर दाइयों ने खबर दी कि बहू को लड़की हुई है।
मौत की विकट घाटी टल गई। जच्चा के मरने में तो कोई कसर नहीं थी, बच गई सो किस्मत की बात। सौरी के बाहर भनभनाती औरतों को बच्ची का रोना सुनाई दिया। रनिवास के बाहर खड़े पति को अब जाकर होश आया, पर होश आते ही जो भनक कानों में पड़ी तो मानो कलेजे में सहसा सुरंग छूटी हो। सुधबुध को गोया लकवा मार गया। एक साल पहले ये गाज कैसे गिरी? सेठ सेठानी पागलों की तरह हक्के बक्के खड़े थे। हतप्रभ समूची बस्ती में काना फूसी होने लगी। ये कैसी अप्रत्याशित मुसीबत आ पड़ी? इस हरामजादे चंडाल ने न जाने किस जन्म का बदला ले लिया। बात तो हाथ से छूटती जा रही है, समेटी कैसे जाए? कौन जाने ये चाल किसकी है? रनिवास तो पिछले चार सालों से रोशन है। इसे नहीं कबूलने पर तो हवेली की सारी इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। ढालू वाला किसी तरह मान जाए तो पर्दा पड़ा रहे, मुंह मांगी दौलत देने को तैयार है, फिर उसे क्या चाहिए? पर न ढालू वाला माना और न बस्ती के लोग ही माने। पुख्ता न्याय होना चाहिए। सारी बिरादरी की नाक कटती है। चार साल बाद कोख उघड़ते ही एक और पति आ धमका, क्या मालूम कौन असली है? एक को तो झूठा होना ही पड़ेगा। लोगों ने शोर मचाकर आकाश को सर पर उठा लिया, मानो बर्रों का बड़ा सा छत्ता नीचे आ पड़ा हो। ढालू वाले की हिमायत न करना तो हाथों भड़काई आंख पर पानी डालना होगा, तब तो सारा मजा ही किरकिरा हो जाएगा। इस मजे को चखने की खातिर हर व्यक्ति ढालू वाले पति की तरफदारी करने लगा। सेठ हाथ जोड़ते हुए रुंधे सुर में बोला, मेरी पगड़ी उछालकर तुम्हें क्या मिलेगा? भाइयों की तरह साथ रहते हैं, वक्त बेवक्त एक दूसरे के काम आते हैं। मेरे बेटे के गुण तुम लोगों से छुपे नहीं हैं। उसके हाथों किसका भला नहीं हुआ? इतनी जल्दी एहसान फरामोश न बनो। मेरी इज्जत अब तुम्हारे हाथों में है, किसी भी तरह मामला सुलझा दो। ये ढालू वाला आदमी जाली है, इसे धक्के मारकर गांव के बाहर निकाल दो। बुजुर्गों ने कहा, सेठ जी, दिखती मक्खी निगली नहीं जा सकती। वक्त आने पर जान देने को तैयार हैं, पर पानी की गठरी कैसे बांधें? ये आदमी बढ़ बढ़कर कह रहा है, बहू से ढालुओं वाली बात पूछो, बहू से ढालुओं वाली बात पूछो, तो बात पूछो तो सही, इसमें हर्ज क्या है? ऐसी बात कैसे पूछी जा सकती है? कौन पूछे? तब कुछ भली बूढ़ी औरतें आगे आईं। मुसीबत में इंसान ही इंसान के काम आता है। सौरी का दरवाजा खोलकर भीतर गईं। जच्चा का पेट दर्द से ऐंठ रहा था। प्रसव की घाटी पार करने के बाद इस बात की भनक उसके कानों में पड़ी तो वो प्रसव की सारी पीड़ा भूल गई। ये दूसरी पीड़ा बहुत बड़ी थी। दांत पीसती हुई कठिनता से बोली, कोई मर्द ये बात पूछता तो उसको हाँ या ना का जवाब भी देती, पर औरतों का दिल रखकर भी तुम ये बात पूछने की हिम्मत कैसे जुटा पाई? मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो, तुम्हें परेशान करने का यही समय मिला है। धन्य है तुम्हारा साहस। वृद्धाएं मुंह बिगाड़ती हुई बाहर आईं। बोली, ऐसी बातों में औरतें सच नहीं बोलती, हमें तो दूध में कालिख नजर आती है, फिर जो तुम्हारी समझ में आए सो करो।
ऐसे मौकों पर ही तो समझ की धार तेज होती है। सूत तो खूब ही उलझा। बुज़ुर्गों ने फिर समझ से काम लिया। कहा, ये न्याय राजा के बिना नहीं निपट सकता। किसी और ने इसमें टांग अड़ाई तो समूची बस्ती को उसके गुस्से का शिकार होना पड़ेगा। अपना भला बुरा तो सोचना ही पड़ता है। एक दफ़ा इन दोनों पतियों को राजा के हवाले कर दो, फिर राजा जाने और सेठ जाने। अपने बीच में नाहक क्यों थूक उछालें? फिर बस्ती राम है, जो सबकी इच्छा हो सो करो। तत्पश्चात बस्ती की इच्छा अनुसार ही हुआ। भला अपना राम पद वो क्यों छोड़ती? दोनों पतियों को रस्सियों से बांधकर ले चलने का फैसला हुआ। रनिवास के बाहर खड़े पति को बांधने लगे तो उसे होश आया कि बात कहाँ तक पहुँच चुकी है। उसने कुछ भी आनाकानी नहीं की। सीढ़ियाँ उतरते हुए कलेजा होठों तक लाकर बोला, मुझे एक दफ़ा सॉरी में जाने दो। माँ बेटी की खैरियत तो पूछ लूँ, न जाने कैसी तबीयत है। पर लोग नहीं माने। कहा, फैसला होने के बाद सारी उम्र खैरियत ही पूछनी है, इतनी जल्दी क्या है? लोगों का बवंडर पैरों पैरों आगे बढ़ा। दोनों पति बंधे हुए साथ साथ चल रहे थे। सेठ भी जूतियाँ फटकारते हुए साथ साथ घिसट रहा था। पगड़ी खुलकर गले में झूल रही थी। तेज हवा के झोंके पत्ते पत्ते को झकझोर रहे थे। चलते चलते उसी खेजड़ी पर भूत की नज़र पड़ी। सारे शरीर में बिजली दौड़ गई। उसके पाँव वहीं चिपक गए। सर में उफान उठने लगा। आँखों के सामने यादों के चित्र फड़फड़ाने लगे ही थे कि रस्सी का झटका लगने पर उसे होश आया। पैर आप ही बढ़ने लगे। बायां दायां बायां दायां। इंसान के दिल में यादों का झंझट न रहे तो कितना अच्छा हो। ये याद तो मानो खून ही निचोड़ डालेगी। साथ बंधे कारोबार वाले पति का मन तो निश्चल था, पर आज ये सांच को आँच कैसी लगी? वो खुद भ्रम में पड़ गया। ये क्या लीला हुई? साथ साथ चलता ये शख्स ऐसा लग रहा था, गोया वो शीशे में अपना ही प्रतिबिंब देख रहा हो। इससे पूछने पर ही भ्रम मिट सकता है। उसके गले में से फंसते फंसते बमुश्किल ये शब्द बाहर निकल पाए। भाई मेरे, न्याय तो राम जाने क्या होगा, पर तू ये अच्छी तरह जानता है कि मैं ही सेठ का लड़का हूँ, सात फेरे खाने वाला असली पति हूँ। पर तू कौन है, ये तो बता, ये कैसा इंद्रजाल है? बैठे बिठाए ये कैसी मुसीबत आ पड़ी? बता तो, मुझे तो बता कि तू है कौन? था तो वो महाबली भूत, न्याय करने वाले पंचों की गर्दनें एक साथ मरोड़ सकता था, कई करतब कर सकता था, किसी के शरीर में घुसकर उसका सत्यानाश कर सकता था, पर चार साल तक प्रीत की ज़िंदगी जीकर उसका मानस बदल गया था। झूठ बोलना चाहा तब भी उससे बोला नहीं गया, पर स्पष्ट सच्चाई भी कैसे कहे? प्रियतमा की इज़्ज़त भी तो रखनी थी, उससे बेवफाई कैसे करे? युधिष्ठिर वाली मर्यादा निभाई, बोला, मैं औरतों की देह के भीतर का सूक्ष्म जीव हूँ, उनके प्रीत का मालिक हूँ। व्यापार और कमाई की बनिस्बत मुझे मोह प्रीत की लालसा अधिक है। सात फेरों का परिणेता बेसब्री से बीच में ही बोला, फालतू बकवास क्यों करता है? साफ साफ बता कि मंडप में तूने विवाह किया था कि नहीं? फकत विवाह से क्या होता है? विवाह की दुहाई उम्र भर नहीं चल सकती। व्यापार वस्तुओं का होता है, प्रीत का नहीं। तुम तो प्रीत का भी व्यापार करने लगे। इस व्यापार में ऐसी ही बरकत हुआ करती है। सेठ के लड़के के दिल में गोया गर्म सलाखें घुस गईं। ऐसी बातें तो उसने कभी सोची ही नहीं थी। सोचने का मौका ही कब मिला? और आज जब मौका मिला भी तो इस हालत में। भीड़ का बवंडर राजा के पास न्याय की खातिर जल्दी जल्दी चढ़ रहा था। बीच राह में रेवड़ चढ़ाता हुआ एक गडरिया मिला। हाथ में तड़ा, लाल साफे से बाहर निकले बाल, घनी और काली दाढ़ी, हाथ में चांदी के कड़े और भरपूर लंबा कद, रीछ की तरह सारे शरीर पर बाल ही बाल। पलकों और भौहों के बाल भी काफी बड़े थे। कानों पर बालों के गुच्छे और पीले दांत। तड़ा सामने करते हुए उसने पूछा, अरे इतने सारे लोग इकट्ठे होकर कहां जा रहे हो? शायद मृत्यु भोज खाने के लिए ये कारवां निकला है। दो तीन मर्तबा समझाने पर उसे ठीक से समझ आया कि आखिर माजरा क्या है। होठों की एक बाजू से हंसी को छलकाते हुए वो कहने लगा, अरे इस अदने से काम खातिर बेचारे राजा को क्यों तकलीफ देते हो? ये झमेला तो मैं ही निपटा दूं। तुम्हें मेरी आंखों की कसम, जो आगे एक कदम भी रखा तो नदी का ठंडा पानी पियो, कुछ आराम करो। तुम्हारे इलाके की तो गजब कलई खुली, कोई माई का लाल ये न्याय नहीं निपटा सका। जूते फटकारते हुए सीधे राजा के पास चल पड़े। लोगों ने भी सोचा कि अभी तो राज दरबार काफी दूर है, अगर इस गंवार की अक्ल से काम निकल जाए तो हर्ज क्या है, वरना आगे तो जाना ही है। वो मान गए। तब गडरिये ने बारी बारी दोनों के चेहरे को देखा। बिल्कुल एक सी शक्ल, बाल जितना भी फर्क नहीं। चंचल विधाता ने भी कैसी मजाक की। उन दोनों की रस्सियां खोलते हुए वो कहने लगा, भले आदमियों, इन्हें इस तरह बांधने की क्या जरूरत थी? इस भीड़ से बचकर ये कहां चले जाते? फिर मुखिया की तरफ देखकर पूछा, ये गूंगे बहरे तो नहीं है? मुखिया ने जवाब दिया, नहीं, ये तो बिल्कुल गूंगे बहरे नहीं है, बेधड़क बोलते हैं। गडरिया ये बात सुनते ही ठहाका मारकर हंसा और हंसते हंसते बोला, फिर ये बेकार चक्कर क्यों लगाया? इनसे वहीं पूछताछ कर लेते, दोनों में से एक झूठा है ही। पंच मन ही मन हंसे कि ये गडरिया तो निरा मूर्ख है, ये सच बोल जाते तो फिर रोना ही किस बात का था। बस हो चुका है इसके हाथों न्याय। ऐसी न्याय करने लायक अक्कल होती तो ये तड़ा लिए भेड़ों के पीछे ढर्र ढर्र करते भटकता। रस्सी को समेटते हुए गडरिया आगे कहने लगा, समझ गया समझ गया। बोलना जानते हैं, पर साथ ही साथ झूठ बोलना भी सीख गए हैं। पर कोई बात नहीं, सच को बाहर निकालना तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। गले में तड़ा डालकर आंतों में फंसा हुआ सच अभी बाहर ला पटकता हूं, देर किस बात की। खेजड़ी की डालियां भी इस तड़े के सामने नहीं टिक सकती, फिर बेचारे सच की क्या औकात। बोलो, किसके गले में तड़ा घुसेड़ूं? जो पहले मुंह खोलेगा वो सच्चा। भूत ने सोचा कि अगर अकेले उसी की बात होती तो कोई भी जोखिम और मुसीबत उठा लेता, पर अब अब भेद जाहिर होने पर तो रनिवास की मालकिन को दुख उठाना पड़ेगा। ऐसा मालूम होता तो खेजड़ी के कांटों में बिंधा रहना ठीक था। भूतों के छलबल में तो वो उस्ताद था, पर इंसानों के कपट की उसे रच्चा मात्र भी जानकारी नहीं थी। इंसान की जबान से निकली हर बात को वो सही मानता था। तड़ा उसके गले का क्या बिगाड़ सकता है? ऐसे सात तड़े घुसेड़ कर भी ये मेरा बाल बांका नहीं कर सकता। मेरी प्रीत झूठी हरगिज नहीं हो सकती। इसमें इतना सोचने की क्या बात है? वो तो तुरंत मुंह फाड़ता ही नजर आया। सेठ के लड़के ने तो होंठ ही नहीं खोले। गुस्सा तो ऐसा आया कि इस गंवार गडरिए की चटनी बना डाले, पर उसने कहा कुछ नहीं। मुंह फाड़ने वाले पति की पीठ ठोंकते हुए गडरिया बोला, वाह रे पट्ठे वाह, तो जैसे सत्यवादी आदमी को इन मूर्ख लोगों ने इतना परेशान किया। पर मन की तसल्ली बड़ी बात है, थोड़ी बहुत भी शक की गुंजाइश क्यों रहे। उसकी भेड़ें काफी दूरी पर अलग अलग चल रही थी। उनकी ओर हाथ का इशारा करते हुए गडरिये ने कहा, मैं सात तालियां बजाऊं तब तक इन तमाम भेड़ों को घेर कर इस खेजड़ी के चारों ओर जो इकट्ठा कर देगा वो सच्चा। गडरिये के कहते ही उस भूत ने बवंडर का रूप धरकर पांचवी ताली बजने से पहले ही तमाम भेड़ों को इकट्ठा कर दिया। सेठ का लड़का मुंह लटकाए खड़ा रहा, वहां से हिला तक नहीं। जैसी गडरियों की जाहिल कौम, वैसा ही जाहिल उनका न्याय। मानना और न मानना तो उनकी मर्जी पर है। गडरिया बोला, शाबाश, सच्चे पति के अलावा इतना जोश और इतनी ताकत भला किसकी हो सकती है। अब मैं एक आखिरी परख और करूंगा, थोड़ा सुस्ता लो। तड़ा बगल में दबाकर छागल का उसने मुंह खोला। एक ही सांस में गटगट करके सारा पानी मुंह में उंडेल कर जोर से डकार खाई और फिर पेट पर हाथ फिराते हुए कहने लगा, सात चुटकियों के साथ ही जो इस छागल के अंदर घुस जाएगा वो रनिवास का असली मालिक है। जो मेरे न्याय को गलत बताएगा उसके गले के खातिर तो मेरे तड़े का एक झटका ही काफी है, ये ख्याल रखना। लोगों ने तड़े के मुंह पर बंधे हंसिए की तरफ देखा। धार लगा हुआ, एकदम तीखा, एक झटका लगने पर दूसरे की जरूरत नहीं। खोपड़ी सीधी धूल चाटती नजर आए।
लोगों को हंसिए की ओर देखने में तो वक्त लगा, पर भूत को छागल के अंदर घुसने में कोई वक्त नहीं लगा। ये करतब तो वो जन्म से ही जानता था। गडरिये ने तो आज इज्जत रख ली। भूत के अंदर घुसते ही गडरिये ने फिर एक पल की भी ढील नहीं की। तुरंत छागल का मुंह दोहरा करके रस्सी से उसे कसकर बांध दिया। फिर पंचों के मुंह की तरफ देखकर गर्व से बोला, न्याय करने में ये देर लगी। छागल तो मेरी भी जाएगी, पर न्याय करना मंजूर किया तो कुछ सोच विचार कर ही किया था। चलो अब सभी चलकर इस छागल को नदी के हवाले कर दें। उमड़ती उथेले खाती नदी अपने आप ही इसे रनिवास की सेज पर पहुंचा देगी। बोलो, हुआ कि नहीं खरा न्याय? सभी ने एक साथ सर हिलाकर सहमति दर्शाई। सेठ का लड़का तो खुशी के मारे बौरा सा गया। विवाह से भी हजार गुना अधिक आनंद उसके दिल में हिलोरे खाने लगा। मारे खुशी के कांपते हाथ नग जड़ी अंगूठी खोलकर गडरिये के सामने की। गडरिया बगैर कहे ही उसके दिल की बात समझ गया, पर उसने अंगूठी कबूल नहीं की। काली दाढ़ी के बीच पीले दांतों की हंसी हंसते हुए बोला, मैं कोई राजा नहीं हूं जो न्याय की कीमत वसूल करूं। मैंने तो अटका काम निकाल दिया, और ये अंगूठी मेरे किस काम की? ना अंगुलियों में आती है ना मेरे तड़े में। मेरी भेड़ें भी मेरी तरह गंवार है, घास तो खाती हैं, सोना नहीं सूंघती। बेकार की वस्तुएं तुम अमीरों को शोभा देती हैं। अब कहीं जाकर भूत को गडरिये के उज्जड़ न्याय का पता चला। पर अब क्या हो सकता था? बात काबू के बाहर पहुंच गई थी। तो भी छागल के भीतर से वो चिल्लाया, बापू मुझ पर दया कर, एक दफा बाहर निकाल दे, जिंदगी भर तेरा गुलाम रहूंगा। भला भूत की बात कौन सुनता। उत्साह से भरे सभी नदी के किनारे पहुंचे। छागल को वेग से बहते पानी में फेंक दिया। प्रीत के मालिक को आखिर बल खाती, भंवर बनाती, लहराती, उथेले खाती, कलकल करती नदी की सेज मिली। उसका जीवन सफल हुआ, उसकी मौत सार्थक। फिर बस्ती के लोग, सेठ और सेठ का लड़का वापस दूनी गति से गांव की ओर लौटे। हवेली के दरवाजे में घुसते ही सेठ का लड़का सीधा सौरी की ओर लपका। एक दाई बेटी को घी की मालिश कर रही थी, दूसरी चंदन की कंघी से जच्चा के बाल सुलझा रही थी। गडरिये के खरे न्याय की सारी दास्तान उसने एक ही सांस में सुना डाली। एक एक शब्द के साथ जच्चा को ऐसा लगता गोया आग में तपा लाल सुर्ख भाला उसके दिल में घोंपा जा रहा हो। प्रसव पीड़ा से भी ज्यादा, हजार गुना अधिक थी ये पीड़ा, पर उसने न तो उफ की और न ही कोई निश्वास उसके मुंह से निकला। पाषाण पुतली की तरह वो गुमसुम सुनती रही। दिल की सारी भड़ास निकालने के बाद वो कहने लगा, पर तुम इस कदर परेशानी में क्यों पड़ गई? जन्म देने वाले माँ बाप भी जब नहीं पहचान सके तो भला तुम कैसे पहचानती? इसमें तुम्हारी कुछ गलती नहीं है, पर नालायक भूत में तो लक्षण मुताबिक खूब बीती। छागल में घुसने के बाद बहुत गिड़गिड़ाया, बहुत रोया, पर फिर तो राम का नाम लो, हम ऐसे नादान थोड़े ही थे। आखिर नदी में फेंकने पर उससे पिंड छूटा और उसका चिल्लाना बंद हुआ।
हरामजादा, फिर कभी छल करे? तत्पश्चात घर वालों ने जैसा कहा, जच्चा ने वैसा ही किया। कभी किसी बात का उलटकर जवाब नहीं दिया, किसी काम में आनाकानी नहीं की। उसकी खातिर सास ने जितने भी लड्डू वगैरह बनाए, उसने चुपचाप खा लिए। जब सास ने कहा तब सर धोया, सूरज पूजा, ब्राह्मण ने हवन किया, औरतों ने गीत गाए, गुड़ की मांगलिक लपसी बनी, तालाब पर जाकर जल देवता की पूजा की, पीली चुंदरी ओढ़ी, बेटी को पालने में झुलाया, जल भरे घड़े पूजे, कुमकुम से आंगन उरेहा, मेहंदी लगाई, जैसा कहा वैसा सिंगार किया। आभूषण पहने, ऐसी सुलक्षणी बहू तो सौभाग्य से मिलती है। जल पूजन की रात्रि को बहू पीली चुंदरी ओढ़कर झांझर की झनकार करती हुई रनिवास की सीढ़ियां चढ़ने लगी। गोद में बच्ची, आंचल में दूध, आंखें सूनी, हृदय सूना, सर में मानो अनगिनत झिंगुर गुंजार कर रहे हों। पति इंतजार में फूलों की सेज पर बैठा था। इस एक ही रनिवास में राम जाने उसे कितने जीवन भोगने पड़ेंगे। पर आंचल से दूध पीती ये बच्ची बड़ी होकर औरत का ऐसा जीवन न भोगे तो मां की सारी तकलीफें सार्थक हो जाएं। इस तरह तो जानवर भी आसानी से अपनी मर्जी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किए जाते। एक दफा तो सर हिलाते ही हैं, पर औरतों की अपनी मर्जी कहाँ होती है। मसान न पहुंचे तब तक रनिवास, और रनिवास छूटने पर सीधी मसान।